जब नाश्ता बनाने की बात आती है तो सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि क्या बनाएं जो टेस्टी बने, हेल्दी बने, जल्दी भी बन जाए और चीज़ें ऐसी इस्तेमाल करें जो कि पौष्टिक हों। तो बस इसी तरह का एक नाश्ता मैं आपके लिए लेके आई हूँ। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, आपने इसको पहले कभी ट्राई नहीं किया होगा शायद। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। बहुत इंटरेस्टिंग रेसिपी है, बनाने में और खाने में दोनों में मज़ा आएगा। टिफ़िन के लिए भी परफेक्ट रेसिपी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे हरी दाल ली थी। हरी दाल को मैंने भिगो के रखा था दो तीन घंटे के लिए। तो मैंने यहाँ पे आधा कप हरी दाल का इस्तेमाल किया था। दो से तीन घंटे भिगो के रखा है और इसको हम डाल देंगे मिक्सर जार में और पीस लेंगे। एक तरफ यहाँ मैंने सूजी ली है आधा कप, आधा कप दही और वन फोर्थ कप बेसन का इस्तेमाल किया है। अब जो हमने दाल पीसी है उस दाल को मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो देखिए मैंने हरी दाल का पेस्ट जो बनाया था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तकरीबन ये भी आधा कप है, आधा कप सूजी, आधा कप दही और वन फोर्थ कप बेसन। ये चार चीज़ें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ी देर के लिए हम इसको रेस्ट दे देंगे। दस से पंद्रह मिनट इसको हम रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से इसमें फूल जाए। दाल में भी पानी है और दही भी हमने ऐड किया है। दही थोड़ा सा खट्टा होगा तो ज़्यादा अच्छा बनेगा, खट्टा अगर नहीं है तो जो नॉर्मल दही आपके घर पे है आप यूज़ कर सकते हैं। तो दस मिनट के लिए मैं इसको छोड़ दूँगी और थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि ये बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो हमें थोड़ा इसको लिक्विड ही बनाना है। बस इस तरह से मिक्स करके ढक्कन लगा के हम इसको दस से पंद्रह मिनट रख देंगे रेस्ट के लिए और उसके बाद हम लोग आगे का प्रोसेस इसमें करेंगे। तो रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब देखिए दस पंद्रह मिनट मैंने इसको रख दिया था। अब इस बैटर में हम ऐड करेंगे सब्जियां। तो यहाँ मैंने यूज़ किया है बीट और लौकी और हरी मिर्च। तो बीट और लौकी दोनों को मैंने ग्रेट कर लिया है और हरी मिर्च डाली है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर बैटर गाढ़ा लगता है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा लिक्विड कंसिस्टेंसी में लेके आएंगे। तो थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल करेंगे इसमें और, ताकि बैटर परफेक्ट हो जाए। तो देखिए बहुत ही कलरफुल और इसमें लौकी और बीट हमने डाला है, जो अक्सर बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन हम इसको इस तरह के फॉर्म में बना रहे हैं ताकि ये सब्जियां भी बच्चे खा पाएँ और वो टेस्टी भी बने नाश्ता। अब इडली के स्टैंड को मैंने तेल लगा दिया है, सारे में अच्छे से हम लोग तेल लगा देंगे, ग्रीस कर देंगे ताकि इसमें चिपके ना। और इस तरह से जैसे हम इडली बनाते हैं वैसे ही हमें इसको इडली के स्टैंड में डाल के स्टीम करना है। एक तरफ मैंने ऑलरेडी स्टीमर रख दिया है ताकि वो गर्म होता रहे अच्छे से। अब इस बैटर को हम लोग इसमें डाल देंगे, जैसे हम इडली के इडली बनाते हैं बस उसी तरह से हमें इडली बनानी है। आप इसको चाहें तो एक साथ एक थाली में थाली ग्रीस करके आप ढोकले की तरह भी इसको बेक स्टीम कर सकते हैं।
तो बस इस तरह से हम इडली के प्लेट में हमने सारे इस तरह से इडली तैयार कर ली है। और इसी तरह से हम लोग जितनी भी प्लेट्स, अगर आप मेरे में एक साथ बारह इडली बन जाती है, अगर आपके पास छोटा या बड़ा जैसा भी है आप वैसा यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से छोटी वाली प्लेट जो है वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। जितना हमने बैटर बनाया है उस हिसाब से हम सारी इडली बना के तैयार कर देंगे। तो बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत हेल्दी बनेगा। देखिए इतना ही तेल का इस्तेमाल हो रहा है, एक चम्मच तेल भी बड़ा मुश्किल से मैंने इसको यूज़ किया है ग्रीस करने के लिए। अब जो तैयार इडली है आप उसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, बिना उसको छोंक लगाए हम ग्रीन चटनी के साथ या केचप के साथ हम इसको सर्व कर सकते हैं। और अगर आपको पसंद है कि आप उसको छोंक लगाएं तो आप उसको तड़का भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इडली स्टैंड पहले से चढ़ा दिया था। अब ये प्लेट्स जो हमने तैयार की हैं वो हम इसमें रख देंगे और इसको सिर्फ आठ मिनट के लिए हमें हाई फ्लेम पर इनको स्टीम करना है। बहुत ही जल्दी बनेगा। दाल अगर आप पहले से बना के रख देते हैं, पीस के रख देते हैं, तो ये काम आपका और भी फटाफट हो जाएगा। देखिए आठ मिनट में ये सारी इडलियाँ फूल के तैयार हो गई हैं, बहुत ही बढ़िया बन रही हैं, बहुत ही अच्छी लग रही हैं। तो इस तरह से इनको ठंडा होने के बाद हम इनको प्लेट में से निकालेंगे और सर्व करेंगे। तो देखिए इस तरह से तैयार हो गई हैं हमारी कलरफुल हेल्दी बिना तेल का नाश्ता बन के तैयार है। अब आप इसको ग्रीन चटनी या केचप के साथ सर्व करें। आप चाहें तो इसके ऊपर राई, तिल और कड़ी पत्ते का तड़का भी लगा सकते हैं, आपको जैसे अच्छा लगता है। तो मिलूंगी एक नई और रेसिपी के साथ। Thank you.